जय हिंद फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आपका समाधान स्टडी यूट्यूब चैनल में। गाइज ये एक अपडेट आई है हमारे पास, एक न्यूज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से वायरल हो रही है। जो भी नर्सिंग स्टाफ है उनके लिए बहुत बुरी खबर है। यह जो है अभी जो है एक जानकारी हमारे पास आई है और मैंने अभी अभी जो है इस जानकारी को देखा है। गाइज बहुत से स्टूडेंट जो है मुझे मॉर्निंग सेशन में बहुत मैसेज कर रहे थे कि सर ये न्यूज़ या ऑफिशियली है, क्या यह न्यूज़ सही है, क्या सत्य है, क्या इस सत्र में क्या काउंसलिंग नहीं होगी। ये पूरी चर्चा आज आपके साथ करने वाले हो गाइस। मध्य प्रदेश में तीन एग्जामें क्या हो चुकी है, रद्द हो चुकी है, मतलब रद्द अभी होने को है, ठीक है, इसे रद्द नहीं करवाए इन्होंने, पर उसके पेपर लीक हो चुके हैं। एग्जाम के पहले ही जस्ट एक दिन पहले इन्होंने पेपर लीक करवा दिया है। अब किसने करवाया है मैं आपको पूरी जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूँ इस वीडियो के अंत में, ठीक है गाइस। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करता हूँ। और इसमें नर्सिंग स्टाफ की भी एग्जाम शामिल है, जो आपने एग्जाम दिया था गाइस नर्सिंग की, वह भी इसमें शामिल है। तो चलिएगा इस न्यूज़ के ऊपर आपको लेकर चलता हूँ, क्योंकि प्यारे विद्यार्थी हमारे साथ बहुत से स्टूडेंट जो है मॉर्निंग में जुड़े रहते हैं और वह सीख रहे हैं हमसे। तो नर्सिंग वाले स्टूडेंट है उनके लिए बुरी खबर है। तो चलिएगा मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्होंने ऑटोनॉमस कॉलेज में एडमिशन कर लिया है, बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनके बहुत से अच्छे मार्क्स हैं, वह गवर्नमेंट कॉलेज की काउंसलिंग का वेट कर रहे थे। तो अब क्या वो वेट करते रहे या फिर इस सत्र में पूरी कोई भी काउंसलिंग नहीं होने वाली है। तो देखिएगा इसमें एमपी लिखा है, यहाँ पर mp PEB की ऑफिशियल न्यूज़। तो देखिएगा यहाँ पर क्या क्या, यहाँ पर दो तीन न्यूज़ चैनल्स वालों ने यह न्यूज़ को छापा है, जिसमें से देखिए मैं आपको बता दूं कि क्या यह पूरी न्यूज़ है। देखिएगा मद M M P P E B Vyapam की ये तीन परीक्षाएं भर्ती रद्द, सिस्टम में सिस्टम को हैक कर के क्या कर दिया, पेपर लीक किया। ऐसा होता है क्या कभी गाइस? आप लोग सोच लीजिएगा कि सिस्टम को हैक करके कोई पेपर चुरा ले। इतना बड़ा सिस्टम है हमारे पास, उसमें से भी यह पेपर को हैक हो चुका है। अभी तक देखिए इतनी बड़ी आईआईटी कंपनी से हमारे पास इतने सारे जो है हमारे पास आ, सब कुछ है, फिर भी इन्होंने पेपर क्या कर दिया है, लीक हो चुका है। अब इनके पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं बचा है। तो क्या क्या इन्होंने पेपर लीक कर दिया, क्या क्यों कहा है, पूरी मैं जानकारी आपको दे रहा हूँ गाइस कि क्यों ऐसा हो रहा है। क्या ओनली आपका देखिए मैं बता रहा हूँ गाइस, यहाँ पर दिख रहा है कृषि विस्तारक अधिकारी, आपको दिख रहा है कृषि विस्तारक अधिकारी, ओनली कृषि विस्तारक अधिकारी और आपका ये वरिष्ठ कृषि अधिकारी, इन दोनों ही एग्जामों का क्या हुआ गाइस, पेपर लीक हुआ था, जो स्टार्टिंग में ही हो चुका था। कब हुआ था सर जी? जब आपका एग्जाम हुआ था उसके रिजल्ट आने के कुछ दिन पहले ही यह न्यूज़ वायरल हुई थी कि सर उसका पेपर लीक हुआ है। बट देखिए इन्होंने और आगे चलते हैं, मैं और क्या जानकारी दिया है हम, हम देख लीजिएगा, पूरी न्यूज़ सुन के जाइएगा। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा पर्सनल लीक होने की जांच के लिए आपका नर्स, देखिए क्या है ये एग्जाम है आपका आ, कौन सी कृषि विस्तारक अधिकारी वाली और नर्सिंग की भर्ती परीक्षा रद्द कर दी है। यह देखिए रद्द कर दी गई, इन्होंने तो कह दिया, ये न्यूज़ में कहा है गाइस, अभी अभी ऑफिशियल पीबी पी साइट पर अपलोड नहीं हुआ है। जब तक ऑफिशियली अपलोड नहीं होगा आप लोग बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। ओनली अभी न्यूज़ पर छपा है। देखिए मध्य प्रदेश गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि कृषि विस्तारक अधिकारी वरिष्ठ वरिष्ठ कृषि विस्तारक अधिकारी और आपका ग्रामीण कृषि कृषि विस्तारक अधिकारी की परीक्षा 10 दिन 10 फरवरी के लिए लीक हो गई। मतलब 10 फरवरी का पेपर क्या हुआ है, लीक हो चुका है। बट देखिएगा, मैं आपको इसका सही रीज़न बता दूंगा इस क्या होता है। यहाँ पर बहुत सारी जो है जानकारी इन्होंने दी है, मैं पूरा पढ़ता हूँ फिर बताता हूँ आपको। नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि 3 परीक्षाओं को रद्द करने का निर्णय लिया गया है। प्रश्न पत्र लीक होने के बाद एस एस डी ओ और आपका आर ए ई ओ को, मतलब ये दिख रहा है आपको कृषि विस्तारक अधिकारी और आपका वरिष्ठ अधिकारी और नर्सिंग भर्ती की परीक्षाओं को रद्द किया गया है। कुछ छात्रों ने परीक्षा के बाद पेपर लीक होने की शिकायत भी दर्ज की थी। तो ये थी एक न्यूज़ चैनल। उसके बाद मैं दूसरा खोल रहा हूँ गाइस, ये देखिए दूसरा मैं न्यूज़ खोल रहा हूँ। देखिए क्या कहा इनके द्वारा, इनके द्वारा कहा गया है मध्य प्रदेश व्यापम परीक्षा लीक के बाद 3 भर्ती परीक्षाएं रद्द, हैक हुआ सिस्टम, इस तरह से पता चला। देखिएगा इन्होंने क्या कहा गया है, पूरी देखिए जानकारी मैं प्रोवाइड करता हूँ, क्यों है, कैसा हुआ, किस, किस लिए हुआ। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के 3 परीक्षा रद्द करने का फैसला लिया गया है गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने। तो देखिएगा इन्होंने 3 परीक्षाएं निरस्त कर दिया है। बहुत से स्टूडेंट ने ऑटोनॉमस कॉलेज में चालीस हज़ार, पैंतीस हज़ार तक का अमाउंट पे किया है, उनका अमाउंट क्या गया। तो चलिएगा देखेंगे क्या होगा आगे। देखिए कृषि विस्तारक अधिकारी नर्सिंग जो आपका परीक्षा है निरस्त कर दिया कर दिया है, बट अभी तक ऑफिशियली नहीं आया है। ये तो न्यूज़ की अपडेट है, मैं आपको बता दिया है, पूरी न्यूज़ की अपडेट सुना रहा हूँ गाइस सबको। ऑफिशियली अभी आने को है और साइट पे भी अपलोड होने को है। तो देखिएगा आप थोड़ा ध्यान रखिएगा क्या है, चलेगा। मैं आपको बता दूं यहाँ पर इतनी बड़ा हमारे पास सिस्टम है और क्या है, अभी इनको क्या कराना है सर जी। अगर आप लोग समर्थ है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस, ठीक है। अगर आप लोग मेरी बातों से समर्थ है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिएगा अभी देखिएगा यह जो कृषि कृषि विस्तारक अधिकारी है और आपका यह, यह कृषि विस्तारक अधिकारी और स्टाफ, स्टाफ नर्स का पेपर लीक नहीं हुआ है, ये मैं आपको बता दूं गाइस, क्योंकि ऑटो अगर स्टाफ नर्स का पेपर लीक होता तो ऑटोनॉमस कॉलेज की इन लोग ने काउंसलिंग नहीं करवाते। अब इन्हें करवाना है गाइस किसकी, गवर्नमेंट कॉलेज की काउंसलिंग। क्या करवाना है सर जी, गवर्नमेंट कॉलेज की काउंसलिंग करवाना है। बट यह काउंसलिंग को टालने के लिए, काउंसलिंग को टालने के लिए ये क्या कर रहा है कि नर्सिंग का भी एग्जाम लीक हो चुका है। ये बच्चों के साथ सरा पर सरापत क्या कर रहे हैं सर जी, खिलवाड़ कर रहे हैं, इनके भविष्य के साथ क्या कर रहे हैं सर जी, खिलवाड़ कर रहे हैं। अब हमें क्या करना चाहिए सर जी, अब हमें आप ही जो सजेस्ट करें, आप ही सभी विद्यार्थी क्या करें, सजेस्ट करेंगे कि सर अब हम लोग क्या करें, अब क्या पढ़ाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो देखिएगा अभी और आपका जो है अक्टूबर के एग्ज़ाम आना है, तो अक्टूबर में फिर इनको एग्ज़ाम लेना है। तो इसीलिए ये क्या कर रहे हैं कि नर्सिंग स्टाफ को भी क्या करेंगे यह कि बोल देंगे कि 2020 में पेपर लीक होने के कारण यह हम लोग ये सत्र ही हटा दे रहे हैं, आपका जो है नर्सिंग शेड्यूल नहीं है। और जिन्होंने ऑटोनॉमस में एडमिशन लिया है उनका एडमिशन चालू रहेगा। ये कोई बात हुई क्या? ऐसा नहीं होना चाहिए। सभी बच्चा हमारे लिए सेम है, सभी बच्चों के लिए हमें लड़ना है, ठीक है गाइज। तो देखिएगा आपको मैंने पूरी जानकारी दे दिया है कि कैसा हुआ होगा, क्या होगा।
ओनली दो ही भर्ती के जो एग्जाम था उसी का पेपर लीक, वो तो पहले की बात थी गाइस, जब जब फरवरी में पेपर हुआ था ना, तो फरवरी में ही इसका लीक का पता चल चुका था कि पेपर लीक हुआ है। बट इन्होंने क्या जोड़ दिया, और स्टाफ आपका स्टाफ नर्सिंग जो नर्सिंग भर्ती परीक्षा है ना, वह भी इसने जोड़ दिया है पी आपका किस स्टूडेंट के लिए, पीएनएसटी वाले स्टूडेंट के लिए। तो यह नहीं है, यह गलत न्यूज़ है, यह गलत न्यूज़ है, पर यह रद्द करते हैं यह एग्ज़ाम तो गाइज़ ये आपके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, क्योंकि इन्हें गवर्नमेंट कॉलेज की काउंसलिंग ही नहीं करवाना है, क्योंकि सीटें ही नहीं है इनके पास और इतना फंड भी नहीं है कि यह आपको एडमिशन दे दे, इसलिए इनको कहना पड़ रहा है कि उसी के साथ इन्होंने लगा दिया है कि यह नहीं होगा। ठीक है, तो ये पूरी न्यूज़ थी। बहुत से स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं कि सर क्या होगा। गाइस अगर हमारे पास ऑफिशियली अपडेट आती है, कुछ भी न्यूज़ आती है, ट्विटर पर अभी भी कोई भी अपडेट नहीं डली है। मैंने पहले चेक किया गाइस कि ट्विटर पर कोई ने अपडेट डाला है क्या, क्या पीईबी ने अपडेट डाला है या फिर आपका नरोत्तम मिश्रा ने कोई अपडेट डाला है क्या, तो इनके ऑफिशियली ट्विटर अकाउंट पर कोई भी अपडेट नहीं डली हुई है। इसलिए जो है मैंने ये न्यूज़ चैनल से जो वीडियो वायरल हो रहा है, ये ऐसा वायरल हो रहा है, तो आप लोग परेशान मत होइए गाइस। अगर देखिए काउंसलिंग होगी या फिर परीक्षा रद्द होगी, ऑफिशियली आएगा कि यह हो चुकी है रद्द, तो आप बिल्कुल निश्चिंत अभी तो रहिएगा कि आपका कुछ नहीं होगा अभी काउंसलिंग के लिए, तो आप लोग वेट कर लीजिएगा। ठीक है, तो आप सभी को समझ में आ चुका होगा क्या माजरा है, क्या मैटर है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर आपका मुझे सपोर्ट मिला गाइस, तो मैं बहुत आगे तक जाने वाला हूँ और आपके लिए कुछ ना कुछ करने वाला हूँ। तो आपके लिए मैं निवेदन करता हूँ कि आप जो है अपना यहाँ पर रिव्यू प्रदान पते प्रदान करें इस वीडियो के प्रति कि क्या यह जानकारी हमारी सत्य है या फिर असत्य है। जय हिंद गाइस, मैं आपके साथ बना हूँ। अगर कुछ दिक्कत जाती है तो मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, और आप लोग मेरी समाधान स्टडी इंस्टाग्राम पर आईडी बनी हुई है, उस पर भी हमें कमेंट्स कर सकते हैं अपना मैसेज कि सर आगे की प्रोसेस के लिए हम क्या करें। ठीक है गाइस, तो आप लोग परेशान ना होइएगा, बने रहिए, अंतिम तक बने रहिए हमारे साथ, हम आपको सिलेक्शन दिलवाएंगे। और हमारी देखिएगा क्लासेस भी चलती है, हम आपको मॉर्निंग में क्लासेस भी ले रहे हैं। अगर जो भी स्टूडेंट पढ़ना चाहता है तो बिल्कुल हमसे ज्वाइन होकर पढ़ सकता है। जय हिंद गाइस, welcome back, मिलता हूँ आपको मैं शाम की क्लास में। जय हिंद।